ये हैं राखी नागर गोजे अमरावती महराष्ट्रा से साक्षी जाड दुबई UAE से हैं शिबानी ठककर इंदौर मद्द प्रदेश से हैं और मुनिका साहा चैनी तमिल नाडू से हैं और भी रिलेटेट कोश्चन्स हैं लेकिन सब के नाम ले पाइना बड़ा मुश्किल हो राधा या सीथा कमिंग क्यों नहीं रखा क्या ये जेंडर बायसनेस नहीं है क्या जितने लोगों ने नाम पूछा है मतलब ये प्रशन में उनसे एक उल्टा प्रशन पूछता हूं मतलब रिवर्स में आपने बोला कि गूगली मारी है तो में वी एक कुष्ण ये करती है क्या भगवान पूरुष्य अस्त्री होते हैं क्या मेरे आपसे तीन प्रशने हैं देखिए कृष्ण कमिंग नाम एक मा की उस उस हजारों वर्शों की इच्छा के उपर रखा गया है जहां पर उसकी गोध में एक ऐसा नन्ना मुन्ना खेले इर्रिस्पेक्टिव अ जेंडर एक घर में खुशियों का वातावरन लेकिया है कई घरों में प्यूस्तर में ने देखा कि घर में जब तक बच्चा नहीं होता तब तक एक अजीब सा एक नीरस था नीरव था कई बर तनाव क्लेश भी लेकिन जैसे शिशु का जन्म हुआ दादा दादी को जीद नया एक पुनर जन्म मिला उनका बच्पना फिर से आ गया माता पिता को जिन्दगी एक किसी एक बच्चे को देख के जी जा सकती है किसी आतमा को इड़े के लिए जिन्दगी भर का कारण मिल गया उसे बढ़ा करेंगγα उसे सब चान्कराइकों हजारों वर्षों से वो जो एक परंपरा रही कि जिसमें हमने सबसे नटखट बाल गोपाल जिसकी लीलाएं सबसे ज्यादा सुनी इंजॉय करी आंखों से आंसों निकले उस लीलों को और चेहरे पर मुस्कुराहट आई कई समय वह कुरुष्ण थे मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो इस भजन को आप अगर ध्यान चे सुनेंगी तो काना को माखन खाते हुए माने देख लिया और माने कहा हाथ को पकड़के ऐसे करके काना के कि तुम ने माखन खाया है ना तो पूरे भजन में आपको पता होगा काना आडे रहे कि मैया मोरी मैं कही सौरी कि मैय जीया तेरे कुछ ब्हेद आ उपजी हैं कानठ ने अपने सारे शास्त्र शारी वे अधर पुराण और सारे तरक सभड़ दिये लेकिन आखरी में कुछ। ने अजसुद्विते प declining मां य administrations एकर भी कान के क्या अही मां जीशन आपत धूरे कि मैं माखन नहीं खाया, अब ये करूं कैसे, सारे तरक, सारे तीर छोड़ लिया, सफल रहे, आखरी में जाके, कुरुष्ण भगवान ने कहा मा को, कि मा मैं मुझे समझ में आ गया है, कि तुन्हे मोहे जानियो, परायो जायो, कि मा मैं जान चुका हूँ, कि तुमने मुझे असलि सूरदाजी ने आगे लिखा है, सूरदास तब हसी यशोदा, लेवर कंठ लगायो, ये सुनते से ही यशोदा, पहले एक दम बाल सुलब चीज़ पर हसी, लेकिन उसके बाद में नैन नीर भरी आयो, यशोदा, सुना मी आ गई सहाब भावनाओं की, मा का ममत्व, अपने सा सारे तरकों के बांध को तोड़के आँखों के रास्ते से बेह निकला, और काना को गोद में लिया, और काना को गले से लगाया, और सिर्फ एक पंग्ती रोते हुए, यशोदा जी ने कृष्ण भगवान को कही, सुनलला मोरे, तै नहीं माखन खायो, तूने माखन नहीं ख जिनकी वक्र भुकुटी के भैसे सागर सब तो उबलते देखा, उनकी बाल बाता हो, इतना सागर आड़ा हो जाता है, तो सागर उबलते देगे हमने, उस कृष्ण ने जब अपनी माँ को रोते हुए देखा, कि मैंने शायद माँ को कुछ गलत चीज़ कह दी, माँ रो दी अब मैंने थोड़ा ज़्यादा कह दिया, तो माँ ने कहा था कि कनया तै नहीं माखन खायो, सुन लल्ला मोरे तै नहीं माखन खायो, नहीं तुने नहीं नहीं खाया, जबकि माँ देख चुकी है, ये माँ का ममता, लेकिन इसके आगे बढ़के सोचिए, साहब हमने कृष् आविक है, इसको दुनिया में कोई भगवान तरस्ते हैं, उसी के लिए भगवान ने जन्म लेकिन कृष्ण जैसा एक शिशु जन्म में आना, वो एक संसकार निरूपित करता है, कि मा के आँखों में आशू, मा को दुख पहुँचे, तो फिर भगवान अपने ठकुराई भूल जाते हैं, भगवान का कहा हुआ, सत्या सत्य नहीं होता, भगवान जो कहते हैं, वो सत्य होता है, भगवान किसी तिर्थ में नहाते हैं, जहां नहाते हैं, वो तिर्थ होता है, भगवान किसी क्षेत्र में जाते हैं, भगवान जहां जाते हैं, वो तिर्थ क्षेत्र है सचे लेकिन वो भगवान भी कहते है कि मां अगर दुखी है तो उसके आगे सब भूल जाओ और शमा मांगो और कृष्ण भगवान ने फिर जो कहा मैया मोरी मैंने ही मां खनकायो यह संसकार बच्चों में लाने के लिए कृष्ण कमिंग नाम रखा है कृष्ण किसी एक भूल जाए कि किसकी गलती है पैर पढ़ ले मां को गले लगा ले और आसुबाहा के कह दे मैया मोरी मैंने ही मां खनकायो तो कृष्ण कमिंग अपना नाम इसलिए कृष्ण कमिंग यह पुरूश और स्त्री और यह फेमिनिजम और यह जेंडर यह पश्च्चिम का विचार उनको उनी को मुबारक नेने दीजिए हमारे आज भी हम अपने घर का बता रहे हम रात को ग्यारा बजे भी अगर घर पहुंचते हैं तो सबसे पहला प्रश्ण हमारे घर परिवार से हमारे पत्नी से बच्चों से रिता है कि दादा दादी कितनी देर पहले सोए अगर पां अगर पे नहीं थे तो अदरवाइस ये परंपरा हमें कोई फेमिनिजम और ये कोई पुरूश और स्त्री और ये इस तब से नहीं मिली साहब ये परंपरा तो हमें इससे समझाई कि कुछन भगवान ने समझाई राम जी ने समझाई प्रात काल उठी कई रगुना था मात तो पिता गुरु ना वही मा थासुबे उठके भगवान सबसे पहले माता पिता के पढ़ते थे तो क्या इसे राम जी को पूरुश है इसलिए गए नहीं सहाब उन श्रेष्ठ परंपराओं को उन उदात विचारों को उन जबरदस्त संस्कारों को जिसका सारा विश्व खारी बनकर हमसे मांग रहा है कुष्णा कमिंग एप में आप जानते हो प्यूश सर जितना भारत से सब्सक्रिप्शन उतना ही ब्रॉट से सब्सक्रिप्शन है तो इसलिए इन परंपराओं को सुरक्षित रहिए साब आपके उदर से कुष्ण जनमेगा इस यह सब सोच मत रुखिये तैंक यू से तो कुष्णा कमिंग एप का नाम इसलिए नहीं है कि कोई वो प्रुष्ण लड़का है लेकिन मुझे एक चीज़ अच्छी लगी राखी जी और साक्षी जी शिबानी जी आपके इस प्रश्ण के कारण कई और लोगों को भी आज इस इस में